तर पहली का पार्ट वान है चलिए शुरू करते हैं एक अजूब जंगल था वहाँ ना कोई आ सकता था ना कोई जा सकता था अब कुशल को तो आप जानते ही है जब तक कुछ अत्रंग ना करे उसे मज़ा नहीं आएगा तो वो अजूब जंगल की सेर पे निकल पड़ा तो आस पहालो और नद्यो के उपर से वह जंगल की सेर कर रहा था तब ही अचानक उसका हेलिकॉप्टर खराप हो जया और ख्राश हो गया कुशल ने पहरा शुट उपन कर लिया वो गिरते हुए जंगल की जाडियों में आके पस गया किसी तरह जाडियों से निकल गया उसे अ अपने राजा के पास लेके गए अजूपा जंगल में आपका स्वाधर्थ है जंगल की कुछ नियाब है इस जंगल में ना कोई आ सकता है ना कोई जंगल से बाहर जा सकता है जंगल के बाहर जाने के लिए पस एक प्रिच है जिसमें हमारा सिपाई पूरा टाइम पहरेडारी करता है अगर कोई आने की कोशिश्ट करता है तो उसे वार्मिंग मिलती है यहां मत आएए वापस चले जाएए अगर उसने बात सुन लिया तो थी और अगर वो आगे आया तो हमारा सिपाई उसे मार देता है उसका निशाना अचूख है ब्रिच को पार करने के लिए 10 मिनिट लगते है हमारा सिपाई हर 5 मिनिट में बाहर आता है ब्रिच को देखता है कोई नहीं दिखा तो अंदर चला जाता है फिर वापस 5 मिनिट बाहर आता है ब्रिच को पार करना नाम उनकी में अब आप यहां से भाग महीं सकते हैं कुशल सोचता है एक तरकीव लगाता है और ब्रिट से भाग जाता है। कैसे? ब्रिट से भागने के लिए 10 मिनिट लगते हैं और हर 5 मिनिट में सिपाई बाहर आता है। फिर कुछल भागा कैसे? क्या आप बता सकते हैं? अगर आपको सोचने के लिए और समय चाहिए तो वीडियो को पॉस्ट कीजिए। चल ये आंसर रेखते हैं। कुछल ने मस्त प्लान बनाया। जैसे ही सिपाई अपने हट के अंदर गया, कुछल ने ब्रिट से भागना शुरू कर गिया। और 5 मिनिट बाद वो पलट गया जंगल की तरफ। सिपाई ने जब उसे देखा तो वो जंगल की ओर आता हूँ अदिक रहा था। सिपाई ने उसे वार्निंग दी कि जंगल की ओर मरता हूँ नहीं तो मार देंगे। कुछल बोला ठीक है और वो पलट गया और बिट से तुरंद भाग गया। करो करो